आज देश में हमारी फैली हुई है और उसको रोकने में बहुत पड़ा योगदान्स है सेनीटाइजर का है हाथ को साफ रखने के जो पदार दाते उनका है लेकिन जो है यह देश का दुर्भाग है कि 100 रुपए वाला सेनीटाइजर इस समय 500 रुपए में ब्लैक खुरा है तो मेरे मन में विचार आया कि मैं आपको ऐसा सेनीटाइजर बताओं कि आपको बजार से म कोई खटा शुरू करना शुरू करा और उसी दौरान एक हमारे क्लीनिक पर एक मित्र आये उनका नाम शुभम अगरवाल जीर है हमारे साथ ही हमारा भाई है तो वो हमारे क्लीनिक पर आये और उन्होंने हमें जब भाई अब आजकल जिस मर्ज की चर्चा पहली है तो क्लीन उन्होंने घर में अपने बच्चों परिवार के लिए hand sanitizer तियार कराया वहाँ नुक्से से जो वह सौ साल से करती आ रही। तो इतना पुराना अचुक नुस्खा उन्होंने हमको बताया। जब उन्होंने हमको यह नुस्खा बताया तो मैं उन्हों पर पहले भरोसा नहीं करा। मैंने उसको गूगल करके उन्होंने जो जो नुस्खे के components बताये उनके बारे में जानकारी लिकिया कि क्यों यह काम करता है। और हमने पाया वास्तम में यह आतुल निये हैं अधूत है अनुखा है। तो हमने का क्यों ना इस पर आप लोगों को एक वीडियो बनाये जाए इस विपत्ती के समय में और ऐसे भी हाद साफ रखना तो आज विपत्ती है कल खतम हो जाएगी बहुत जल्द ही चला जाएगी समस्या इस तेज से लेकिन जो है वहाँ हैंड को सेनिटाइज करना तो ह हमेशा के लिए ही अच्छा है हम आपको बताते हैं वो हैंड सेनिटाइजर जो आप घर में बना सकते हैं जो हमें सौ साल वर्फ की उम्र की दादी जी ने बताया है और जब हमने इसको गूगल करा तो जाना कि यह बहुत कारगर है हम आपको बताएंगे वोन उसका एक साइ हैंड सेनिटाइजर जो आप अपने घर में बना के रख सकते हैं और अपने परिवार बच्चों बड़े बुजुर्गों सब को सुरक्षित रख सकते हैं बहुत असान उसका है साथियों बहुत कोई कारगर कोई कठिन बात नहीं है उसमें आपको वो सारा समान जो आपके आसपास सुपलब्द है उसी से आप इसको बना सकते हैं थोड़ा सा आपको बस कष्ट करना पड़ेगा पांच मिनिट के लिए घर से बाहर निकलना पड़ेगा कुछ समान उसमें से लाने के लिए लेकिन वार निसुल्क है बताते साथियों आपको एक बेहतीन हैंड सेनिटाइजर घर में बनाने का अचुक नुस्का जो हमारी सो साल पुरानी मरीज हमारी दादी जी ने हमको बताया है हम आपको साथियों बताते हैं वहाँ जादूई नुसका वहा एंड सेनिटाइजर जो आप अपने घर में बना सकते हैं आपको कुछ सुबा के टाइम उठना है किसी पार्क में चले जाना है जहां पे नीम का पेड़ हो वहां से आप 50 पती किसी नीम के पेड़ से तोड़वा लेनी है और आपको फिर थोड़ा सा आगे बढ़ना है और कहीं पर आपको स्यामा तुलसी जो काली वाली परफिल तुलसी होती है उस थोड़ा सा आपको कपूर यानि कैमफर ले लेना है और थोड़ा सा आपको फिटकरी ले लेनी है यानि पचास पती आपको नीम की ले लेनी है बीस पती आपको तुलसी की ले लेनी है आपको एक चुटकी भर पस एक पांच गिराम मान लीजे पांच गिराम से भी कम आपक आपको वापस घर आ जाना है और आप को जो आप नीव की पत्ती लाएं और जो आप तुलसी की पत्ती लाएं इनको अच्छे से दोके आपको पानी में उबाल लेना है एक लिटर पानी में आप पचास पत्ती नीम की डाल दीजे ठीडिये उसको उबाल लीजिए उसको इतना उबाल लीजिए जब वहाँ पानी आधा रह जाए जब वहाँ पानी आधा रह जाए साथियों तो उसमें आपको आधा रह जाए और ठंडा हो जाए तो उसमें आपको camphor, यानि की kapoo डाल देना है और जो आप फिटकर ही लाएं, potash alum, potassium alum वो डाल देनी है और इसको आपको रख लेना है अब जब भी आप घर से आए, घर पे आए, या बाहर से तो आपको इसी में, आपने office में भी आप इसको रख ले आपको अपने हाथ इसी में एक बाद डिप कर लेने यहां बहुत अच्छा head sanitizer है, जो आप भर में बना सकते हैं हमको यह भी समझना होगा कि यह क्यों काम करेगा नीम में साथियों antiviral properties होती हैं क्योंकि उसमें दो compound पाए जाते हैं पहला है triter phenoid और तीस दूसरा है glycosides triter phenoid और glycoside यहां antiviral compound होते हैं जो नीम में पाए जाते हैं तो जब आप इस mixture को बनाते हैं तो स्वता यहां दो compound आपके उस भगोने में आ जाते हैं तुलसी यानि ऑसिमम सेंक्टेनम में साथियों टेरी फिनोइड और पॉलिफिनोइड पाए जाता है या टेरी फिनोइड और पॉलिफिनोइड भी antiviral compound है यहां भी आपके solution में है तो यहां आपको antiviral properties इसी कारण तुलसी से भी आपको आपके hand sanitizer में मिलती हैं पाए जाता है कैमफिसीन वहां compound है जो hemoglutinins को block करता है hemoglutinins वो compound होता है जो आपके RBC को एक साथ किलंप होने से रोकता है तो इस तरह यहां आपको antiviral properties देता है और चौथा compound जो इसका potash alum यानि की fit curry है वहां जो है catalyst का काम करती है किसी भी acidic reaction में तो आपने तीन compound हो जो आपका नीम है वो antiviral हो गया जो आपका तुलसी है वहां antiviral हो गया camphor antiviral हो गया और जो potash alum है यहाँ इन तीनों के effect को बढ़ाती है उनके catalyst का काम करती है तो आप इस hand sanitizer को बना के अपने घर पे रख सकते हैं और इसका आप लाव ले सकते हैं अपने परिवार को निरोप रख सकते हैं आपके मन में साथ हो इस वीडियो से कोई query आ रही हो तो आप हमें YouTube notification या WhatsApp पर अपनी query WhatsApp कर सकते हैं कोशिश करेंगे आपको संतोच अनक जवाब दे पाएं वीडियो साथियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like और share करिएगा आज के महल में जरूरी है जब हाचीज black हो रही है अपने चैनल को subscribe करिएगा और बैल आइकन को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो प्राप करते रहेगा आपका साथियो इती देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धर्नेवाद कर्णान में बचल ऑचके स करेंगा करे में जर्नेवाद कर्णार बार बार खो रहा है झाल झाल